खबर देवरियों से हैं देवरियों जिन्पत की भाट पार रानी थाना शेत्र के ग्राम बेल पार पंडित निवासी बजरंगी राजपर आवं उसके पिता अक्षे लाल राजपर के उपर दर्चनो यूको ने जटहा वीर बाबस्तान पर बारा मार्च दोहजार चोबिस की आठ बजे के करीब जानलेवा हमला किया पिडित बजरंगी राजपर आवं उसके पिता गंभी रूप से घायल हो गए और अक्षे लाल राजपर के एक हाथ बुरी तरहां से कई भागो में फैक्टर हो गया जिसकी शिकायत पिडित ने भाटा पार रानी थाने में थी पु प्रादे कि यह माम लाधार कार्ट बनवाने हैं लाइन लगाने को लेकर हुआ था वहीं पिडित ने उचादिकारियों से लेकर सी एम तेको ऑनलाइन पॉर्टल पर भी शिकायत की है वहीं पिडित का कहना है कि पुलिस ने अभी तक केसी की भी गिरफतारी नहीं की है क्या मुल रही हैं और हम परिवार वाले काफी डरे सह में हैं और मानने मुख्यमंत्री से न्याय की गुहार लगा रहे हैं तारिक आठ बचकर 15 मिनट राज की बात है अभी सब दरोगा जी किसी का धिरफतारी नहीं दिखा रहे हैं हमारे साथ कुछ गुंदों ने आकर के मुझबान करके और कुछ लोग फुले में आकर के दुकान बन करते समय जान लेवा हमला किया और दुकान में भी तूटे इसकी सुचिना हम भाठ पर राने ठाना जग्ट को दिए हैं स्पिस आपको दिये हैं मुख्रमंत्री पोटल पर दिये हैं ए फियार भी किये हैं उसमें अभी दरोगा जी किसी के गिरबतारी नहीं हमको दिखा रहे हैं हम चाहते हैं कि आरोपियों को सब्ट से सब्ट सजा मिले कि मार्कृत में तेनों लोगा नहीं है है कि ओ ऍचनि कि फ़ले को अरोपि लोग चार लोग इसमे अ कुछी लोग बेल पार्के हैं कुछ लोग पार jonहाकर से हैं कि अहां कुछ दो लड़कों को दरोगा जी उठा के ले गए ते घटना के बाद और उन लोगों को छोड़ दिये दरोगा जी समझे इसकी सिकायत हम किये हैं इसकी साथ के पास भी किये हैं मुखमंतिरी पोटल पर भी किये हैं करवाई उदर से तो चल रही है लेकिं यहां पे दरोगा जी किसी की गिरफ्तार ही नहीं दिखा रहे हैं हम आरोपियों को सब्सक्राइब गिरफ्तार करके उनको परी से परी सजा दिलाने का सोच रहे हैं हमारा नाम अच्छे लाल राजभर है कर आम बेलपार पंडित से भाटपार रानी जिला देवर ही आसे हैं हाँ बोल रहे हैं कि अगर तुम लोग यह केस कर रहे हो केस नहीं उठावगे तो सबको पूरे परिवार को गोली मार देंगे हम लोग कि बारत तारिक आठ बज कर 15 मिनट राज की बात तर यह घटना साथ तीन चौविस आधार काड को लेकर सेसी सेंटर पर हुआ था तो वहां पर कुछ बदमास भी आए और वह बोले कि हमारा आधार काड कोहले बनना चाहिए तो जिनका दुकान है वह बोले भईया इतने लोग लाइन में लग आप लाइन में लग जाए तो वने अभदर बोले और उसके बास बोले ना इसके बास आपका ही बना देंगे त मारने के बाद फोन करकर बुलाए और एक गाड़ी कार से आए वो लोग और जितने लोग अंदर मौजूद थे जनता लोग आते वो कार से निकलकर तब थोड़ मारना सुरू कर दिये इसके बास सर मामला यह हुआ कि हम लोग समझे कि छोड़ जादे वो रंगदार लोग उलजना सही नहीं है तो उसके बास हम लोग थंदा होगा मारने के बास जाग गए थाने पर अप्लिकेशन दे दिये ता हम लोग खिलाब और पुलिस आई और हमें हमारे चोटे भाई को उठा कर लेकर चली गई थी और रात रखने के बास साम को छोड़ी और उसके बास से हम लोग को लागा कि जाने देजी हम लोग उसके कंप्लेंड नहीं करेंगे जिनका दुकान है उनसे बोले बहिया चलिए एक दिया जाए म कुप बोले जाने देजी हम लोग बारत तारी बारत तीन 24 को जब हम लोग दुकान बंद कर रहे थे तो दस पंदरा जो बादमास यहां जगड़ा किये थे वो प्लानिंग करकर बारत तिन पंदरा आठ बच कर पंदरा मिनट को पीछे से हमला किये थे अचानक मंदीर के पास दुकान में चोरी किया है और मार कर मेरे पीटा और भाइए को और हमें भी चोड़ा चोटा आई थी मेरे पीटा का मार का हाथ को छोड़ दिया गया है तो पुलिस में कर रहे हैं दरोगा साहब की आठ लोग गिराफतारी हुई है जो उसमें मुझे पुरूप नहीं दे रहे हो तो आपको अगर एक केस तुम नहीं उठावे तुमें और तुमारे परवार को जान से गोली मारकर खतम कर देंगे वह रंगी राजबर अगर नहीं मिला तुमानिय मुख्यमंतरी के पास हम निवेदन करेंगे कि वह सब उनलोग के सजा दें वह रंगी राजबर डेल पर पंडित क्या नाम है आपका अच्छे लाल राजबर ग्राम डेल पर पंडित पोस्ट बाट पारानी जिला देवरिया अच्छा यह हाथ पे कोण कोणा रहे है और जान लेवा हमला